आज हम जानते हैं एमएसएमई के बारे में। पहले सबसे फुल फॉर्म इसका जान लें। एम यानी कि माइक्रो, एस फॉर स्मॉल, फिर एम यानी medium, E for enterprise. S लगी हुई धन होता है। माइक्रो यानी कि छोटा, फिर उससे बड़ा, ये मीडियम साइज का। बहुत बड़े बड़े तो फिर आपके आ जाते हैं रिलायंस, टाटा, ये सब आ जाते हैं, तो वो इसमें काउंट नहीं होते। ये जितने छोटे छोटे, जैसे कि रूरल एरिया, अर्बन एरिया में आप जो पेन इस्तेमाल कर रहे हैं, पेंसिल इस्तेमाल कर रहे हैं, ग्लास हो गया, रैप किए हुए चिप्स, बिस्किट, कुरकुरे जो भी हो रहे हैं, ये सब कौन प्रोडक्शन दे रहा है? सब एमएसएमई का प्रोडक्शन है। तो जितने भी हमारे घर पे हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल की जाने वाली चीज़ें होती हैं, ज़्यादातर एमएसएमई द्वारा ही बनाई हुई होती है। अब हम कैसे जानेंगे कि माइक्रो, स्मॉल, मीडियम कौन है, किस तरह से इसे किस कैटेगरी में रखा जाए, कौन सी इंडस्ट्री को किस कैटेगरी में रखा जाए। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने एक इनिशिएटिव लिया, एमएसएमईडी एक्ट 2006 में डेवलप किया। उसके हिसाब से आइडेंटिफाई कर सके कि कौन माइक्रो है, कौन स्मॉल है, कौन मीडियम एंटरप्राइजेस है। तो माइक्रो के लिए कंडीशन रखा गया कि उनकी जो पूरी लागत होगी वो 25 लाख उस तक की होगी, और स्मॉल की 5 करोड़ तक की होगी, और मीडियम की 10 करोड़ तक की होगी। यानी कि इनका बिजनेस जो होगा 10 करोड़ तक में सिमट जाएगा। तो जो जिसका भी 10 करोड़ का बिजनेस होगा मीडियम में आएगा, 5 करोड़ वाले स्मॉल में, और 25 लाख वाले माइक्रो में आएंगे। और इनके ऊपर टैक्स लगाया गया, जो माइक्रो के उनके लिए 8%, स्मॉल के लिए 10% और मीडियम के लिए 12%। अब यही अगर आप टाटा, रिलायंस को ले लेंगे तो वो लोग 25-30% तक पे करते हैं, क्योंकि बड़े बड़े इंडस्ट्रीज है। और ये क्या हमारे लघु उद्योग सब है, जो कहीं भी ग्रामीण एरिया हो या शहरी हो, वहाँ पर ये लोग अपना काम कर रहे हैं, योगदान दे रहे हैं और काफ़ी सारा प्रोडक्शन दे रहे हैं। जैसे कि हम देखते हैं कि 60% एम्प्लॉयमेंट जो है पूरे वर्ल्ड में वो एमएसएमई के द्वारा ही जनरेट की जाती है। 95% जो होता है वर्ल्ड वाइड में इनकी मैन्युफैक्चरिंग होती है, ठीक है। इनकी जैसे कि उसमें से 45% इनका आउटपुट होता है और 40% जो होता है exports करते हैं, और 29% जो हमारी कंट्री की जीडीपी है वो एमएसएमई द्वारा ही दी हुई है। यानी कि इनका जो योगदान है 29% हमारी जीडीपी में। और हमारी गवर्नमेंट का मानना है कि 5 वर्षों में ये 50% तक हो जाएगी, क्योंकि गवर्नमेंट भी काफ़ी इनिशिएटिव ले रही है इनको डेवलप करने के लिए। तो अब देखिए, गवर्नमेंट ने जब देखा इनका इतना बड़ा योगदान है हमारी जीडीपी में, तो क्यों ना इनको प्रमोट किया जाए, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, इनकी जो टर्नओवर थी 25 लाख से बढ़ाकर इन्हें 1 करोड़ का दे दिया गया, और उसमें से साल में जो टर्नओवर होगी 5 करोड़ तक का कर दिया गया। अच्छी बात है इनके लिए। अब जो स्मॉल होंगे उन्हें 10 करोड़ की लागत की बिजनेस होगी, लेकिन इनका टर्नओवर होगा 50 करोड़ का। इसी तरह मीडियम के दस करोड़ से बढ़कर बीस करोड़ हो गई और टर्नओवर है हंड्रेड करोड़ तक कर सकते हैं। तो क्यों नहीं ये एमएसएमई डेवलप हो? क्योंकि ये डेवलप होगी, इन्हें टैक्स भी कम देना पड़ेगा, बड़े बड़े इंडस्ट्री की तरह देना नहीं है, कम टैक्स है इनका, तो ये अच्छे से डेवलप हो सकते हैं। अब एमएसएमई का क्या कंट्रीब्यूशन है हमारी इकोनॉमी में, हमारी इकोनॉमी में क्या योगदान दे रहे हैं वो हम जानते हैं। तो सबसे पहला है एम्प्लॉयमेंट। जैसे कि आप सब जानते हैं हमारी दुनिया, हमारी कंट्री में एम्प्लॉयमेंट एक बहुत बड़ी समस्या बन चुकी है, काफ़ी सारे यूथ जो है अनएम्प्लॉयड है। तो एमएसएमई क्या करती है, ये सेल्फ एम्प्लॉयमेंट तो देती है, साथ ही साथ वेज एम्प्लॉयमेंट भी देती है। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कैसे, जैसे आपने अपनी एक एमएसएमई खोल ली तो आप सेल्फ एम्प्लॉय होंगे उसमें, और साथ ही साथ आपने चार लोगों को उसमें रख लिया और उसकी वेज दे रहे हैं, तो वेज एम्प्लॉयमेंट। तो दोनों तरह की प्रोवाइड करवा रही, काफ़ी लोग इसमें इंगेज हो गए हैं। हमारी नेशनल सैंपल सर्वे के अनुसार 2015-16 का जो रिपोर्ट आया था उसमें 111 मिलियन जॉब जो है एमएसएमई द्वारा ही क्रिएट की गई थी। एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है लोगों के लिए, काफ़ी सारे लोग इसमें एम्प्लॉय हैं। अब दूसरा क्या कंट्रीब्यूशन है exports में। अब हमारी कंट्री का मोर देन 40% जो exports होते हैं वो कौन कर रहे हैं, एमएसएमई कर रहे हैं, जो बहुत बड़ी बात है कि एमएसएमई कहने को तो छोटी इंडस्ट्री है, लेकिन इनका योगदान जो है 40% है हमारी कंट्री का। इसी तरह नेशनल सैंपल सर्वे के अनुसार 2017-18 का जो रिपोर्ट था उसमें इन्होंने 49% के exports किए। ये फ्लक्चुएट होती रहती है, इसके आगे 16 में 50% भी थी, उसके आगे 42% भी थी, मतलब मोर देन 40% तो रहता ही है एक्सपोर्ट इनका। अब देखिए, जब ये कंपनी एमएसएमई इतना काम कर रही है, इतना अच्छा इनका जीडीपी हमें दे रही है, हमारी कंट्री के लिए जीडीपी है इनका, तो क्यों ना गवर्नमेंट इनके लिए इनिशिएटिव ले। तो गवर्नमेंट ने भी अपना इनिशिएटिव लिया इनको प्रमोट करने के लिए। तो उन्होंने क्या किया, जो भी एमएसएमई के लिए लोन लेगा उन्हें कोलाटरल फ्री लोन दिया जाएगा बैंक से, यानी कि उन्हें कुछ भी जमा करने की जरूरत नहीं है, वो कोलाटरल फ्री लोन ले सकते हैं बैंक से। अच्छी बात है, इन्हें लाइसेंस भी इजीली दे दिया जाता है गवर्नमेंट द्वारा। साथ ही साथ इन्हें जो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होती है वो भी कम लगती है इनका। हम जैसे जाते हैं बैंक में नॉर्मल तो हमें बोलता है 7-8% लगेगा, तो इन्हें क्या किया जाता है 5% में दे दिया जाता है, तो ये अच्छे से अपना काम कर सकते हैं। कंसेशन इन इलेक्ट्रिसिटी बिल, बाकी कॉमर्शियल में जाके देखिए कि इलेक्ट्रिसिटी बिल भी ज़्यादा लगता है, तो इनको उनमें भी कंसेशन दिया गया है। 50% सब्सिडी फॉर पेटेंट रजिस्ट्रेशन, अगर ये पेटेंट इनका अपना खुद का पेटेंट है तो ये अपना 50% उसमें भी सब्सिडी दी गई है इनको रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए।
इन्हें रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी दिया जाता है इनके नाम का। बार कोड में भी अगर ये रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो उसमें भी इन्हें सब्सिडी दी जाती है। तो गवर्नमेंट ने काफ़ी सारा इनिशिएटिव लिया है ताकि इनको प्रमोट कर सके। तो इस तरह से एमएसएमई हमारे कंट्री की क्या है, इकोनॉमी में बैकबोन है। तो इसलिए गवर्नमेंट भी काफ़ी सारे इनिशिएटिव लिए ताकि ये प्रमोट हो सके, आगे बढ़ सके और हमारी कंट्री की जीडीपी बढ़ सके। आज के डेट में हम देखते हैं हमारी कंट्री में फर्स्ट नंबर पे हमारा उत्तर प्रदेश है। 2019-20 के आंकड़े के अनुसार 14.20% यूपी का ही शेयर था एमएसएमई का हमारी कंट्री की जीडीपी में। सेकंड में आता है वेस्ट बंगाल जो 14% है। इसी तरह से टॉप 10 को अगर हम देखते हैं तो लगभग 78% जो है हमारी कंट्री की जीडीपी इनसे ही आता है एमएसएमई से। तो होप कि आपको समझ में अब आ गया होगा कि एमएसएमई क्या है और इनका क्या कंट्रीब्यूशन है, गवर्नमेंट इनके लिए क्या इनिशिएटिव ले रही है। इसी तरह के एजुकेशनल वीडियो पाने के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।